स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे चैनल science to technology में। मैं anupamvipul आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आज के शो Rocket Monday में। आज हम लोग बात करेंगे X ray Polarimeter Satellite के बारे में, यानी कि XPoSat के बारे में। तो आइए इसे समझते हैं। तो सबसे पहले समझिए ये क्या है। ये है न्यू ईयर का गिफ्ट हमारे देश के लिए, यानी ISRO ने इंडिया को ये गिफ्ट दिया और ये P S L V C fifty eight, अ, पे लॉन्च किया था वन जनवरी, अ, ट्वेंटी ट्वेंटी फोर, नाइन, अ, मतलब नौ बज के शुभ मिनट पर, नाइन इंडियन स्टैंडर्ड टाइम। और ये सक्सेसफुली डिप्लॉय हुआ। प्लस इसके साथ जो सेकेंडरी पेलोड था वो भी लॉन्च हो गया, जिसमें मतलब सेकेंडरी पेलोड का एक इकोसिस्टम है, उसे पोएम कहते हैं। ये पोएम का थर्ड ट्राई था, उसमें दस अलग-अलग चीज़ थे और सब सक्सेसफुल हो गया। मतलब कि पहले जाके मेन ऑर्बिट पे डिलीवरी की गई XPoSat की, दूसरे बाद फिर उसको स्टेप डाउन करके, यानी कि सैटेलाइट को नीचे लाके डी ऑर्बिट बर्न जैसा करके छोटे ऑर्बिट पे लाके बाकी दस को डिप्लॉय कर दिया। वो दस मतलब, अ, अ, लो प्रायोरिटी था, मेन प्रायोरिटी था, अ, एक्सरे वाला, तो वो हो गया, गाड़ी खुल चुकी है, मतलब डिप्लॉयमेंट कंप्लीट, बम बम। अब बात करते हैं ये है क्या XPoSat. तो ये इंडिया का पहला, अ, डेडिकेटेड पोलोमेट्री मिशन है। पोलोमेट्री मिशन बहुत कॉम्प्लेक्स होता है क्योंकि आप, अ, लाइट के बारे में आप समझिए, कोई भी आप वेवलेंथ लो, चाहे रेडियो लो, चाहे आप, अ, इंफ्रारेड लो, कुछ भी लो, उसमें बहुत सारा वेक्टर्स होता है। पोलम, अ, ये पोलराइजेशन उसका एक बहुत कॉम्प्लेक्स वेक्टर है। तो यहाँ पे समझिए कि इंडिया उस, उस फील्ड में कदम बढ़ा रहा है। तो इसमें पोलिक्स है, P O L I X, polarimeter instrument in X-ray. क्या बोल रहे हैं, अ, पोलराइजर सब फील्ड में यूज़ होता है, मतलब सारे, अ, वेवलेंथ में यूज़ होता है। तो यहाँ पे हम लोग एक्सरे के लिए कर रहे हैं, तो पोलोमीटर जो एक्सरे में काम कर रहा है ये पपी। और एक्सरे को आपको पता होगा कांच में नहीं जाता है, उसको ग्रेजिंग एंगल से रिफ्लेक्ट कराना होता है, इस तरह का उसमें रहता है, ग्लेज कराना पड़ता है फोटॉन्स को। आप ये नहीं कर सकते कि मतलब लेंस से फोकस नहीं कर सकते उसे, तो ये कर रहे हैं। ये उसमें एक इंस्ट्रूमेंट है जो पोलराइजेशन करेगा, दूसरा एक्स स्पेक्ट, ये x ray spectroscopy and timing है। तो रहा बात की स्पेक्ट्रोस्कोपी क्यों कर रहे हैं, स्पेक्ट्रोस्कोपी हम लोग को अच्छे से करना आता है और स्पेक्ट्रोस्कोपी बहुत चीज़ बता देता है हर वेवलेंथ में, चाहे वो रेडियो में हो, चाहे वो, अ, इसमें हो आपका, अ, सिंपल फोटॉन्स पे तो सब चीज़ बताता है ये, मतलब ऑप्टिकल स्पेक्ट्रम में, ऑप्टिकल स्पेक्ट्रम में आपको सब चीज़ पता चल जाएगा। तो एक्सरे पे भी वो किया जा सकता है, तो वही कर रहे हैं हम लोग। और रेंज क्या है, जैसे कि इंफ्रारेड को बहुत लंबा वेवलेंथ है तो उसे नापा जाता है शॉर्ट वेव, मीडियम, लॉन्ग। तो एक्सरे में भी वैसे है। तो एक्सरे चूंकि इतनी हाई एनर्जी हो जाती है तो हम लोग यूनिट थोड़ा अलग कर दिए हैं। हमारा यहाँ का यूनिट है कि भैया इलेक्ट्रॉन वोल्ट में नापो, कितना किलो इलेक्ट्रॉन वोल्ट है। जो लोग एक्सरे के टेक्नीशियन होंगे वो आपको बता सकते हैं। तो मैथमेटिक्स के लिए आप ऐसे समझिए कि एक का रेंज है eight to thirty kilo electron volt, दूसरे का है पॉलिक्स का, आ, आपका है point eight to fifteen kilo electron volt. दोनों का, आ, मतलब ये पूरा हंड्रेड डिक्टो ओवरलैप नहीं है, लेकिन काफ़ी ओवरलैप है। आप देख सकते हैं कि एक का बैंड और दूसरा का बैंड काफ़ी अच्छा खासा ओवरलैप है।
और ये समझिए काफ़ी टाइम से कंस्ट्रक्शन में है, मतलब अगर इसका फोटो खोजने जाएंगे ये देख सकते हैं 2013 का फोटो है, मतलब गाड़ी बहुत पहले खोल दी गई थी, कब का लॉन्च हो जाना चाहिए था, लेकिन फिर चाइना ने पूरा दुनिया को प्रेम बरसा दिया, जो आ, वो गिफ्ट थोड़ा भारी पड़ गया, तो इसी कारण से ये उसका दूसरा साइड का सेंसर है, एक्सरे का सेंसर है, और थोड़ा तिगड़म वाला रहता है, चार्ज फ्लो करा के करना पड़ता है। और ये आपका इसके साइड में हो गया, जो पोलर पोलराइजर है उसके साइड में हो गया। और वही समझिए कि बैंड जो है उसमें थोड़ा सा ओवरलैप है, दोनों सेंसर का ओवरलैप है थोड़ा सा, पूरा नहीं है, डिक्टो क्लोन नहीं है, लेकिन ओवरलैप है। मतलब एक सॉफ्ट स्टेट पे बहुत ज़्यादा अच्छा से रिसर्च दे पाता है, दूसरा हार्ड स्टेट पे कर पाता है। ये फोटॉन्स के एनर्जी लेवल पे, मतलब सोर्स पे है, बहुत तिगड़म वाला चीज़ है। तो वही समझिए eight kilo electron volt to thirty kilo electron volt और दूसरा point eight kilo electron volt to fifteen kilo electron volt. तो ये हो गया आपका सैटेलाइट का दो मेजर इंस्ट्रूमेंट, मतलब पूरा सैटेलाइट बना है सिर्फ ये दो इंस्ट्रूमेंट को ऊपर ले जाने के लिए, इसको और इसको ऊपर ले जाने के लिए बनाया गया है, और बिजली, कम्युनिकेशन, वो सब सब इसके लिए किया गया। अब बात करते हैं एम क्या है इतना करने का। तो आप ये समझिए कि आप कोई भी एक्सरे को लो या कोई भी रेडियो, इंफ्रारेड, ऑप्टिकल, अल्ट्रावायलेट कुछ भी लीजिए, उसमें चार मेन प्रजाति होता है, मतलब डेटा वेक्टर्स होता है, जिसे हम लोग कहते हैं फोटोमेट्री, यानी कितना ब्राइट है जो आ रहा है पैकेज, उसमें कितनी उम्फ है, वो हो गया। दूसरा हो गया इमेजिंग, यही चीज़ को आप एक्स एंड वाई में करते हैं तब आपके पास एक इमेज आता है, ठीक है, इमेजरी वो भी हो गया। स्पेक्ट्रोस्कोपी, उसे आप लेके मतलब उसके कंपोनेंट में ब्रेक करते हैं, जैसे व्हाइट लाइट को प्रिज्म से ले जाके आप उसे कंपोनेंट में ब्रेक कर सकते हैं, इसमें स्पेक्ट्रोस्कोपी आपको मिल जाती है। तो ये हम लोग करना सीख चुके हैं। फिर आता है पोलोमेट्री की उसका पोलराइजेशन क्या है। पोलराइजेशन बहुत तिगड़म वाला चीज़ है, मेरा दिमाग उड़ जाता है जब भी समझने की कोशिश करते हैं, बट वही समझिए पोलराइजेशन है। और रहा बात पोलराइजेशन में डोमेन टाइम का भी है, क्योंकि लीनियर पोलराइजेशन ज़रूरी नहीं कि लीनियर हो। इसे आप देख सकते हैं ना, मतलब एक में आपको एक्स दिख रहा होगा, दूसरे में फ्लैट दिख रहा होगा, इसीलिए सर्कुलर होता है। आज तक हमको समझ में नहीं है कि कुछ कुछ थिएटर्स में सर्कुलराइज पोलर पे कैसे दिखा देते हैं। एक क्लॉकवाइज है, एक एंटी क्लॉकवाइज है, मतलब आपका एक आंख क्लॉकवाइज पोलराइज देखता है, दूसरा एंटी क्लॉकवाइज है, और कोई मूविंग कंपोनेंट नहीं होता है। और पोलराइजेशन बहुत हाई लेवल का चीज़ है। तो रहा बात कि पोलोमेट्री पे सब लोग इग्नोर करते हैं, मतलब सबको पता है इसका इंपॉर्टेंस, लेकिन इसको कोई ट्राई भी नहीं कर रहा था, बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है। और चूंकि एक्सरे हमारा एटमॉस्फेयर बहुत अच्छे से एब्जॉर्ब कर लेता है, धरती पे मतलब एक्सपेरिमेंट नहीं कर सकता, आपको अंतरिक्ष पे ही ले जाना पड़ेगा इसको करने के लिए। तो पोलोमेट्री का कॉम्प्लेक्सिटी इतना ज़्यादा कि मतलब ये समझ पाना कि आ, कौन उसका आ, मतलब पोलराइजेशन है, सबको पता है, लेकिन ट्राई जनरली कोई नहीं करते हैं। तो वही समझिए, तो पोलराइजेशन में क्या मिल जाएगा, जैसे आपने फोटो खींच ही लिया, आपने स्पेक्ट्रोस्कोपी कर ली, तो फ़ायदा क्या होगा ये जान के। अब बात है इसमें क्या डेटा है, ऐसा है यूनिकनेस क्या है, इसमें यूनिकनेस है कि पोलराइजेशन आपको दे सकता है इमिशन मैकेनिज्म का, यानी कि अगर इलेक्ट मतलब हीट से, ठीक है, कोई चीज़ आप बहुत ज़्यादा हीट कर रहे हैं और वो फोटोन इजेक्ट कर रहा है, उसका पोलराइजेशन अलग होगा कंपेयर टू कि दो चीज़ का कोलिजन हो रहा है, जैसे कि मैटर में जैसे आपका हाई एनर्जी इलेक्ट्रॉन किसी टारगेट से भिड़ रहा है, उससे इजेक्ट कर रहा है, जो कि आपका एक्सरे ट्यूब में होता है, अंतर आएगा। अगर पोलराइजेशन आप डेटा निकाल पाते हैं तो आप बता सकते हैं कि ये एक्सरे का जो सोर्स है वो क्या है, मतलब कि कैसे वो हो रहा है। आपको फिजिक्स में एक लेवल नीचे उतरना पॉसिबल हो जाता है कि एक्सरे आ रहा है वो ठीक है सर, आ रहा है, ये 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 उसका सिग्नेचर है, ठीक है, कैसे, वो कैसे के लिए आपको पोलराइजेशन एक एक्स्ट्रा डेटा स्टेप देता है।
दूसरा आपका फिजिकल कंडीशन, वहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड कैसे हैं, ये आपको पोलराइजेशन बता सकता है। इसीलिए कई कई बार आप देखिए कि पोलराइजेशन पर जितना काम हो रहा है, लोग हमेशा मैग्नेटिक फील्ड के बारे में बात करेंगे, क्योंकि अगर पोलराइजेशन अगर आप अच्छे समझ पाते हैं किसी भी वेवलेंथ पे, आप मैग्नेटिक इंटरेक्शन समझ सकते हैं कि वहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड कैसे हुलुलुलु कर रहा है। तो ये समझ पाना कि भैया मैग्नेटिक फील्ड में क्या हो रहा है, चाहे वो ब्लैक होल हो, चाहे आ, मतलब क्वेजार्स हो, कुछ भी हो, सब में हो रहा है, क्या हो रहा है, कैसे देखें, क्योंकि आप देखने का तो सिर्फ एक ब्राइट लाइट देख रहे हो, लेकिन जब आप उसे पोलराइजेशन में देखते हो तो आपको फ्लो दिखने लगता है, अच्छा ये क्लॉक है, उससे आपको डेटा मिल जाता है, उससे आप मैच करा सकते हो कि कौन सा फिजिकल प्रिंसिपल इसे मैच करता है। फिर आप बोलोगे सर ये स्कैटर से आपका ये निकल रहा है, एक्सरे निकल रहा है, या ये प्रिंसिपल से एक्सरे निकल रहा है। बहुत डिटेल है और वही समझिए। और यहाँ पे आ जाता है कि हम लोग जो पोलराइजेशन मेजर कर रहे हैं वो 8 किलो इलेक्ट्रॉन वोल्ट से 30 किलो इलेक्ट्रॉन वोल्ट पे कर रहे हैं। अब रहा बात की चूँकि एक्सरे में दिक्कत ये होता है कि कांच उतना आप बना नहीं सकते, मतलब जो उसका ग्रेजिंग मिरर्स हैं वो उतना आ, मतलब उतना आसान नहीं है, उतना आसान नहीं, ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है। तो उसमें ये समझिए कि फील्ड ऑफ व्यू थोड़ा छोटा है, तो ये फिफ मतलब जो इस जिस डायरेक्शन में देखेगा उसमें 50 पोटेंशियल टारगेट्स हैं और उससे ये लोग फिफ्टी टारगेट डेटास के ये स्टडी करना चाहते हैं कि सबसे डेटा पता चले कि एक तो गैलेक्सी का सेंटर में कैसे हुलुलुलु हो रहा है, फिर ब्लैक होल में कैसे हो रहा है, ये सब समझना चाहते हैं। फिफ्टी तो करोड़ों क्यों नहीं, क्योंकि वही बोल रहा है कि उतना दूर नहीं और उतना सेंसिटिव भी नहीं है। ये मतलब गाड़ी खोल रहा है, पोलराइजेशन बहुत रेयर चीज़, बहुत मुश्किल है। फिर बात करते हैं long term spectral temporal study. इसी स्पेक्ट्रल तो आपको पता चलेगा, टेम्पोरल होता है कि समय में वो कैसा ड्रिफ्ट कर रहा है, वो करेंगे एक्सरे सोर्स का, और उसके लिए इस्तेमाल होगा पॉइंट एट से फिफ्टीन किलो इलेक्ट्रॉन वोल्ट जो बैंड है आपका इसमें। तो ये दोनों का डेटा ओवरलैप भी हो रहा है, वो ओवरलैप से इस्तेमाल करना है कि आपको पोलराइजेशन और स्पेक्ट्रोस्कोपी दोनों डेटा अगर ओवरलैप हो रहा है तो आपको एक ही चीज़ का दो ब्रेक डाउन मिल रहा है। मतलब आपको एक इंस्ट्रूमेंट बोल रहा है कि सर इसमें ये ये पोलराइजेशन है, दूसरा बोल रहा है सर इसमें ये ये स्पेक्ट्रम ग्राफ है। आप दोनों को लेके कॉम्प्लेक्स स्टडी कर सकते हैं कि एक्चुअली क्या हो रहा है, क्योंकि यूनिवर्स मतलब उतना सिंपल चीज़ नहीं कि ओ यहाँ जैसे हाइड्रोजन है तो हाइड्रोजन फ्यूजन हो रहा हो, चाहे बहुत चीज़ और है उसमें, उसमें कॉम्प्लेक्स डायनामिक्स है, तो वो सब डायनामिक्स आपको उतरना पड़ेगा। तो उतरने के लिए कई बार ओवरलैप चाहिए सेंसर में कि सर इस स्पेक्ट्रम में क्या कर रहा है, इस स्पेक्ट्रम में क्या, अच्छा इसमें पोलराइजेशन में क्या हो रहा है और इस स्पेक्ट्रम में क्या हो रहा है, दोनों देखना चाहते हैं। और ये ओवर टाइम कैसे हो रहा है, मतलब कि क्या बदल रहा है, जैसे मान लीजिए कोई सुपरनोवा कैच हो जाता है, ठीक है, सुपरनोवा का स्टार्टिंग में कैसा इमिशन था, फिर धीरे धीरे जब वो कूल डाउन हुआ तो कैसा इमिशन हुआ, ये सब के लिए समय चाहिए। तो इसीलिए पोलराइजेशन और स्पेक्ट्रोस्कोपी जो कॉमन बैंड है जहाँ पे दोनों ओवरलैप कर रहे हैं, वो डेटा भी अच्छा से कलेक्ट हो जाएगा। और ये समझिए कि ये इतना रेयर चीज़ है कि चंद्रा एक्सरे ऑब्जर्वेटरी, हाँ, जो कि नासा का फ्लैगशिप मिशन है, अ, मतलब जैसे कि हबल स्पेस टेलीस्कोप, वैसे चंद्रा एक्सरे टेलीस्कोप भी है। चंद्रा, हाँ, वो हमारे इंडियन नोबेल प्राइज़ विनर पे है, तो इसीलिए उसको नाम दिया गया था as a honour. X ray telescope है, वो भी नहीं करता है। वो आपको बहुत अच्छा से स्कोप है, मतलब कि आपको एक्स एंड वाई में ब्राइटनेस रोटनेस बहुत अच्छा से बता देगा। स्पेक्ट्रम डेटा भी थोड़ा इधर उधर कर लेंगे। पोलराइजेशन का वो छू ही नहीं सकता, वो बहुत मुश्किल चीज़ है। तो क्या इसका कोई और सैटेलाइट है? अभी रिसेंटली कुछ दिन पहले NASA imaging X-ray polarimeter explorer launch किया गया था, यानी कि आईपैक्स, आई एक्स पी ई, ये लॉन्च हुआ था 2021 में। और हो सकता था कि अगर इंडियन वाला सिस्टम अगर मतलब चाइना इतना प्रेम नहीं बरसाता तो अच्छा चांस था कि हम लोग का थोड़ा लॉन्च ही हो जाता। तो वही समझिए कि इसरो दुनिया का सेकंड एवर बन रहा है, मतलब चाइना के पास भी नहीं है, रशिया के पास भी नहीं, किसी के पास नहीं है कि पोलराइजेशन, वो भी एक्सरे का हम आपको करके दिखा रहे हैं, वो भी स्पेस में। ये क्लब जो है बहुत ज़्यादा एक्सक्लूसिव है, बहुत ही ज़्यादा एक्सक्लूसिव है। और सोच लीजिए ऐसा भी नहीं कि ओ वो 60 साल पहले किए तब हम जा रहे हैं, सर अभी आपने किया हम उसके पीछे आ ही गए। और हम लोग बोल रहे हैं थोड़ा सा बाकी मिशन प्रायोरिटी ले लेते हैं। ये हर देश के साथ होता है, हर स्पेस एजेंसी करती है कि आ, मतलब नासा के साथ भी हुआ कि उनका कुछ कुछ मिशन हाई प्रायोरिटी था, पेंडेमिक में उसे नहीं स्लो डाउन किया गया, बाकी सारा मिशन को स्लो डाउन कर दिया। इंडिया के केस में ये मिशन स्लो डाउन में चला गया था, नहीं तो हम लोग बहुत क्लोज लॉन्च करते हैं। तो ये एम है कि ये सब स्टडी करना चाहते हैं, जहाँ ओवरलैप हो रहा है वहाँ दो डेटा मिलेगा, उस दोनों को कोलैबोरेशन से स्टडी करना चाहता है। फिजिकल हो क्या रहा है ब्लैक होल में, हो क्या रहा है न्यूट्रॉन स्टार्स में, वो समझ रहे हैं, अंदर थोड़ी गहराई में उतरना चाहते हैं। और हमारे पास ऑलरेडी है फोटोमीटर डेटा है, इमेजिंग डेटा है, स्पेक्ट्रोस्कोपी है, तो ये सारा डेटा को कोलैबोरेशन करें फोर्थ वेक्टर से, क्लियर हो जाएगा पिक्चर कि एक्चुअली हो क्या रहा है। अब यहाँ पे मैं थोड़ा क्लियर कर रहा हूँ, मैंने कई बार लोगों का देखा और जब तक आपको ढंग से एक्सप्लेन नहीं करेगा आप नहीं पकड़ पाओगे, मुझे भी बहुत टाइम लगा समझने में। तो ग्रेटर कॉन्टेक्स्ट क्या है, तो आप ये समझिए एस्ट्रोनॉमी में जो रिसर्च होता है ना वो बिल्ड होता है, मतलब वो समझिए ईंटा रख रख के आप ऊपर एक दीवार बना रहे हो। ऐसा नहीं है कि एक ने आके एक बार सब चीज़ कर दिया, ऐसा कभी नहीं होगा। जैसे कि अगर बात करते हैं कि चाँद में पानी है, क्या मतलब किसी को नहीं पता था? सब पता था, बस एक्यूरेसी बढ़ती चली जाती है हमारी प्रेडिक्शन का। यानी कि एक बताएगा चाँद में पानी होना चाहिए, क्यों? उनका मैथमेटिक्स वो दिखा देगा। दूसरा बोलेगा हमने टेलीस्कोप से ऑब्जर्वेशन किया है, हमको लग रहा है यहाँ पे इतना होगा। फिर कोई बोलेगा देखिए सर कॉमेट को कोलैश किया था, उसका जो डर्ट क्लाउड आया था उससे हमने स्पेक्ट्रम ग्राफ लिया, इसमें सिग्नेचर मिल रहा है। फिर दूसरा बोले सर हमने वहाँ जाके प्रोब से स्टडी किया है, मिल रहा है। फिर बोला लूनर रॉक्स जो अपोलो मिशन के टाइम वापस लाए उसमें भी सिग्नेचर मिल रहा है। और मतलब समझिए हम लोग एकदम नैरो डाउन करते जाएंगे, सब गेस सब लोग पहले करेगा, फिर उसको प्रिसाइज मतलब कि हाँ है, कहाँ है, कितना है, कैसा क्वालिटी का है, वो समझ रहे, धीरे धीरे हम लोग प्रिसाइसली चलते जाते हैं। तो ये हर चीज़ में होता है और इसीलिए हम लोग कई बार एक ही जैसा टूल है, मतलब कि ऑब्जर्वेटरीज अगर बनाया जा रहा है तो स्पेस ऑब्जर्वेटरी हो चाहे ग्राउंड ऑब्जर्वेटरी, इतनी सारी क्यों है? कारण वही है कि अलग अलग ऑब्जर्वेटरी अलग अलग स्पेक्ट्रम पे ध्यान देता है और कई बार सेम स्पेक्ट्रम पे ध्यान देता है। जैसे कि इंफ्रारेड अगर लेते हैं, बहुत लोग इंफ्रारेड पे ध्यान देते हैं, तो बहुत सारी आपको स्पेस ऑब्जर्वेटरी मिलेगा जो इंफ्रारेड में आपको थोड़ा लगे ऑड कि सब इंफ्रारेड ही क्यों बना रहा है। बात वही समझिए कि अलग अलग टूल अलग अलग काम करते हैं। और प्लस जो इंस्ट्रूमेंट 1990 में लॉन्च किया गया था कंपेयर टू ट्वेंटी ट्वेंटी, ऑब्वियसली 2020 वाला बेटर होगा। तो इसीलिए हम लोग एक ही जैसा चीज़ बार बार करते हैं, क्योंकि समझिए हम लोग का है कि नॉलेज है उसे रिफाइन कर रहे हैं, पता सबको है, रिफाइन कर रहे हैं।
तो वही समझिए कि इसीलिए कई बार हम लोग को ओवरलैपिंग डेटा चाहिए। जैसे देख लीजिए ISRO के केस में भी है कि उनके पास दो इंस्ट्रूमेंट है जो ओवरलैप कर रहा है, मतलब कि दोनों का बैंड ओवरलैप कर रहा है, तो डेटा फ़ायदेमंद है उनके लिए कि ठीक है ओवरलैप हो रहा है, हमें बताओ कि इससे क्या होता है। तब वो जहाँ पे ओवरलैपिंग नहीं है वहाँ पे गेस साइंटिफिकली कर पाएंगे। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये समझिए कि हमेशा हम लोग इसके ऊपर परत दर परत परत दर परत रखते हैं और समय के साथ अंडरस्टैंडिंग होता है। जैसे कि जेम्स वेब टेलीस्कोप जो है तो उसमें सब लोगों ने ओ ये यूनिवर्स एक्सप्लेन कर दिया, ऐसा थोड़े कि हमें नहीं पता है यूनिवर्स कैसे एक्सप्लेन, मतलब हमारे पास एक रफ आइडिया है, वो रफ आइडिया को रिफाइन कर रहा है और कल को हम लोग उससे भी बेटर कोई टेलीस्कोप रिलीज करेंगे और फिर लगेगा कि भाई फ़ायदा क्या हुआ जेम्स वेब का, हो उससे भी बड़ा चीज़ होगा, उससे भी बेटर चीज़ होगा, और रिफाइन करेंगे और प्रिसाइज करेंगे। ये नॉर्मल है। और इसको समझने का सबसे आम पब्लिक की भाषा में ऐसा समझिए कि हम लोग वीजीए कैमरा से चल रहे थे, फिर टू मेगापिक्सल कैमरा आ गया, फिर ट्वेल्व मेगापिक्सल कैमरा आ गया, फिर ट्वेंटी फोर मेगापिक्सल कैमरा आ गया। ये था आपका हब, हबल स्पेस टेलीस्कोप से प्लूटो का फोटो। इसके बेसिस पे लोग ने गेस कर लिया था कि वहाँ पे नाइट्रोजन का आइस है। मत पूछिए कि साइंटिस्ट लोग कैसे एक दो पिक्सल का डेटा निकाल देते हैं, लेकिन वही कर रहे थे, उससे गेस कर लिया कि यहाँ पे नाइट्रोजन का आइस मिलेगा। फिर एक दूसरा होराइजन प्रोब था जो उस एरिया से गुजरा था, वहाँ पे उसको ये फोटो मिल गया। ये दूसरा वाला उसका मून है, मून कहें या प्ले प्लेनेट भाई कहें, क्योंकि वो प्लेनेट नहीं है तो वही समझ लिया। फिर यहाँ जाके आए, तो ये डेटा यूजलेस नहीं है, ना ही ये आ, मतलब समझ रहे हैं, यहाँ तक आए हैं हम लोग। ये कई बार आप लोग को लगेगा कि पहले डिस्कवर हुआ ये हुआ, उस सब पे ध्यान मत दीजिए। और आपको कई बार लगे कि यार यही इंस्ट्रूमेंट तो चाइना भी लॉन्च कर रहा है, यही इंस्ट्रूमेंट भी कर रहा है। पहली बात जो सेलेस्टियल स्फीयर है वो इतना बड़ा है कि हमारे पास पूरा कवरेज नहीं है। मतलब जेम्स वेब टेलीस्कोप का कहा जाता है कि कितना उसका फील्ड ऑफ व्यू है, आप इतना दूरी पे लीजिए अंगूठा लीजिए, जो अब सोचिए कि वो उतना ही देख सकता है और उसको कई दिन लगते हैं एक छोटा सा स्पॉट का फोटो खींचने में। वो अगर पूरा प्लेनेट का ये मतलब जो हमारा स्फीयर है उसका कोशिश करेगा, खींच ही नहीं पाएगा, खत्म हो जाएगा उसका लाइफ। तो यही समझना बहुत ज़रूरी है। इसीलिए आराम से हो सकता है कि यूरोप एग्जैक्टली वैसा ही जेम्स वेब टेलीस्कोप जैसा कुछ बनाए और उसको बोले कि भैया तुम दूसरे डायरेक्शन पर ध्यान दो, आराम से हो सकता है। ओवरलैपिंग नहीं है बहुत चीज़ में, लगता भी है लेकिन नहीं है। जैसे बोल रहे हैं हम लोग यहाँ पे हैं बहुत चीज़ में, तो कोई और इंस्ट्रूमेंट बनाएगा जो अब लगा भैया सेम ही चीज़ है लेकिन उससे ये होगा, फिर बोलेगा नहीं भैया सेम ही चीज़ कर रहे हैं उससे ये होगा। वही समझिए two mega pixel, twelve mega pixel, fourteen twenty four mega pixel, तो वही समझना है। और ऐसा बहुत रेयर होता है साइंटिफिक फील्ड में कि आप किसी चीज़ के ट्रूली फर्स्ट बनो। जैसे कि एग्जांपल देते हैं, अगर आपने ओपनहाइमर पिक्चर देखा होगा तो उसमें एक डायलॉग था ना कि हर फिजिक्स डिपार्टमेंट को पता है कि भैया हम लोग क्या कर रहे हैं, और वो सब लोग गेस कर लेते हैं। आइंस्टाइन ने जैसे ही equal to M C square किया था तो सबका गेस वहाँ तक पहुँच ही गया था। बस ओपनहाइमर को क्यों बोला जाए, क्योंकि उन्होंने पूरी टीम बनाई, उससे मेहनत किया, खटवाया उन सबको, और एंड में एक्चुअल डिलीवरी हुआ, तभी ये डायलॉग आया, now I have become death destroyer of world. और ये अपने में नहीं कर रहे हैं, इनको गॉड कॉम्प्लेक्स नहीं था, ये कह रहे थे कि उन्होंने नेचर का एक फोर्स खोला और वो फोर्स में वो कह रहे थे कि ये अपने आप को एज ए वॉरियर देख रहे थे कि हमने मुझे देश के लिए हायर किया है कि ये हमें वो हथियार बना के दो ताकि हम लोग जर्मन से जीत सकें। ये लड़ रहे हैं, ये खोल दिया, लेकिन होता है ना दरवाज़ा आप खोले उसके पीछे क्या था, तो वही उस टाइम इसलिए करा, ये नहीं कर रहे इनको गॉड कॉम्प्लेक्स है। वो सिंपल हो रहा है कि भाई जो नेचर का फोर्स है, एक होता है E equal to M C square, school में आपने पढ़ लिया, एक होता है वो फूट के दिखा दिया कि sir E equal to M C square बड़ा है, कितना बड़ा है, तो वही वाली बात होती है। तो ऐसा बहुत रेयर है, इसीलिए आपको ये डिमोटिवेट नहीं होना यार, ये नहीं लगेगा भैया क्यों फ़ायदा जब अगर नासा अभी यही लॉन्च किया, ये उनका एक्सरे है तो हम क्यों कर रहे हैं, बात वही समझिए। वो कहीं और देखेगा, हम लोग कहीं और देखेंगे, उनका डेटा हमारे साथ ओवरलैप होगा, अति उत्तम, और क्लैरिटी आएगी, और ऐसा करते ही रहेंगे। ये समझना बहुत ज़रूरी है। बहुत रेयर है कि साइंटिफिक फील्ड में कि एक इसने आपने पहले किया, बहुत रेयर है, और उसके पीछे आपको कभी भागना भी नहीं है। तो वही समझिए, एस्ट्रोनॉमिकल कम्युनिटी में ये हमेशा होता है कि हम लोग सिमिलर चीज़ ही करते रहेंगे, बार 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 बार, वही बोला। हाँ, इसके बीच में भी बहुत सारा है, मैंने दिखाया नहीं, बहुत ज़्यादा लंबा हो जाता है, लेकिन कॉन्टेक्स्ट वही है कि इसीलिए कई बार आप लोगों को थोड़ा लग सकता है कि क्या फ़ायदा हो रहा है, क्यों सब लोग एक ही जैसा चीज़ कर रहे हैं। अगर हम लोग अंडरस्टैंडिंग चाहते हैं तो करना पड़ेगा। अब बात करते हैं भविष्य में क्या होगा। तो यहाँ पे समझिए कि इसरो का दो सेक्शन है ऑब्वियसली। पहला सेक्शन है पेलोड वाला, जो मतलब करोगे क्या अंतरिक्ष में जाके। दूसरा है रॉकेट वाला। तो पेलोड सेक्शन जो है ना वो उड़ रहा है, वो एकदम गर्दा उड़ा दे रहा है, वो चाँद पे लैंड करा दे रहा है, वो रोवर बना दे रहा है, गर्दा उड़ा दे रहा है। अ, लेकिन जो रॉकेट डिपार्टमेंट उसके बारे में बात ही नहीं करना है, मतलब कि इट्स लाइक वो लटका दे रहा है, मतलब उड़ने वाले का पंख काट दे रहा है, इतना बुरा हालत हो गया है। मतलब एग्जांपल देते हैं, अभी रिसेंटली न्यूज़ आया जो मैं मनाना चाह रहा था कि फॉल्स हो, क्योंकि मतलब मुझे पहले पता था कि इंडिया कई बार ईस, अ, ईसा के पास जाके, यानी यूरोपियन स्पेस एजेंसी के पास जाके अपना जियो स्टेशनरी सैटेलाइट लॉन्च कराया है, कॉमन है। लेकिन हमने ये G S L V mark three बनाया इसीलिए था कि वो ज़रूरत ना पड़े, और काफ़ी टाइम तक ये न्यूज़ नहीं आया, लेकिन पता चला उसका भी पावर कम है, तो जी सैट ट्वेंटी सीरीज़ जो बनाया जा रहा है वो फाल्कन नाइन में लॉन्च कर रहे हैं। मैंने पिछले वीडियो जो, अ, रिकॉर्डिंग किया था उसमें बोला था कि धीरे-धीरे प्राइवेट, अ, प्लेयर्स छोड़ रहे हैं, कि इसरो को छोड़ रहे हैं कि भैया आपसे ज़्यादा सस्ते में, आपसे ज़्यादा क्विकली हमें स्पेस एक्स दे दे रहा है, बचा खुचा रॉकेट लैब दे दे रहा है, और एक दो तो और प्लेयर ऑलमोस्ट रेडी हैं। हमको ये नहीं पता कि इंडियन प्लेयर्स भी छोड़ दे रहे हैं कि भैया अब आपसे तो होगा ही नहीं लॉन्च, 300-400 किलो का कुछ इशू आ रहा है तो वो गड़बड़ हो रहा है कि मतलब आपसे होगा ही नहीं तो हमें दूसरे के पास जाना पड़ रहा है। ये सोचिए एज ए हम लोग जो छाती पिटते के स्पेस एजेंसी है, घूम फिर के तो स्पेस पास स्पेस एक्स के पास ही पहुंच गए ना। और यूरोप का जैसे मैंने एग्जांपल दिया ना कि वो लोग एकदम इतना यूजलेस हो गए, घूम फिर के हर चीज़ यूरोप के पास जा रहा है, ये मतलब स्पेस एक्स पर जा रहा है, यही हमारे साथ भी हो गया। और फिर जैसे मैं एग्जांपल देता हूँ बार बार कि एस एल एस पे इंस्पेक्टर जनरल जो नासा को संभालने के लिए कि भैया आपका पैसा कहाँ आया, और वो गवर्नमेंट के बहुत सारे एजेंसी पे ध्यान रखते हैं कि भैया तुमको पैसा इतना दिया जा रहा है कहाँ जा रहा है, मतलब करप्शन के लिए, मतलब कि होता है ना कि अलॉटमेंट कैसे हुआ, टाइम टाइम पे डिलीवरी हुई नहीं हुई, क्यों नहीं हुई, उस सबका एक, अम, अकाउंटेबिलिटी रहती है। तो इंडिया में भी है, जिसे हम लोग कहते हैं कंट्रोलर ऑडिटर जनरल, यानी कि सी जी ए।
ये इंडिया का डिपार्टमेंट है जिसका काम रहता है कि भैया क्या, मतलब आपको बारह सौ करोड़ दिए उसमें क्या हुआ, तो ये उनका डिपार्टमेंट है। वो लोग मिसाइल फायर कर रहे हैं इसरो में कि भैया आपका नाविक पे डिले क्या हो रहा है, ये government agency to government agency missile मारा गया है और सीरियस बात है। ऐसा मतलब समझिए, ऐसा नहीं कि किसी और फील्ड में नहीं हो रहा है, ने-, नेवी के साथ हुआ है कि भैया ये तुम रशिया के नाम के क्या हम लोग को चूना लगा रहे हो कि मतलब हाफ बिलियन में एयरक्राफ्ट कैरियर मिलना था, उसको वन बिलियन टू बिलियन और वो अनसेफ है, मतलब हमें रिपेयर में उतना खर्च करना पड़ रहा है जितने में नया बनता है। तो होता है, कोई है इंडिया में भी है कि, अ, जैसे बोले ना, अ, कंप-, अ, कंट्रोलर ऑडिटर जनरल जो सी जी ए हैं, उनका डिपार्टमेंट है कि कहाँ गया पैसा, मतलब आपका डिलीवरी डेट था, अ, 2012 अगर गलत नहीं हो तो, मतलब क्योंकि ये, अ, चालू कब किया गया था नाविक प्रोजेक्ट, जब, अ, कारगिल वार में हमारी बैंड बज गई थी। कारगिल वार में क्यों बैंड बजा था? क्योंकि अमेरिका बीच में इंटरफियर किया, बोला कि हम तुम दोनों को रोकते हैं, पाकिस्तान के पास जाके बोलता है देखो हम उनका जीपीएस काट रहे हैं, तुम ज़्यादा उछलोगे हम जीपीएस चालू कर देंगे, वो आके फोड़ देंगे। हमारे एयरफोर्स को बोला कि भैया तुम रुको, अ, नहीं रुकोगे तो हम जीपीएस बंद कर देंगे, और जीपीएस बंद कर दिया। हम दोनों, मतलब वो दोनों के बीच में वो शांति दूत कर रहे थे, लेकिन हमारी तो फट गई कि भैया हमारा प्लेन का फ़ायदा क्या हुआ अगर दूसरा उसका कभी, मतलब इसीलिए आप देखिए बॉर्डर वाले पिक्चर में जो दिखाया ना कि रात सुबह क्यों उड़ना था उनको, कारण वही था रात में वो जा नहीं सकते थे, चले जाते लेकिन कहाँ ब-, बम गिराते, वो सेंस नहीं था। तो उसी लिए बनाया गया कि नाविक इंडिया वेपन्स बेस पे किसी पे डिलीवरी नहीं रहे कि भैया ओ जी आप सिग्नल काट दोगे मैं लटक जाऊंगा, नहीं जी नहीं, हमारे सोल्जर्स के साथ दोबारा ऐसा ना हो। तो नाविक बनाया गया, उसकी डिलीवरी मतलब सब चीज़ के लिए किया गया, पैसा दिया गया, लॉल इसरो ऐसे लॉल हो गया। तो वही अ-, अच्छा खासा है, आप लोग गवर्नमेंट से, अ, आर्काइव में डेटा है, आप खोज सकते हैं, मिल जाएगा, पढ़ाई कर लीजिए उसके बारे में। तो ये समझिए इसरो को दो हिस्सों में बांटिए, तो ये हिस्सों को न्यूज़ चैनल में देखे हम लोग थोड़ा ऑर्गेजम ज़्यादा ले लेते हैं, तो लगता है कि अरे गर्दा उड़ा दिए। सर ये ठीक है, इसमें मुझे भी कोई दिक्कत नहीं है, बम बम है, रॉकेट वहाँ कहाँ है, रॉकेट नहीं है। तो दिक्कत वही है कि हमारा जो स्किन है ऊपर से बहुत बढ़िया दिख रहा है, अरे मतलब पोलराइजर बना लिए, समझ रहे, एक्सरे पोलराइजर दुनिया में सिर्फ दो है, that's awesome. Sir rocket SpaceX के साथ जाके लॉन्च करते हैं। तो वही समझिए कि हमारा स्किन के नीचे ना रॉटन रॉकेट्स जो है, और रॉकेट के बारे में मैंने पूरा डिटेल बनाया क्यों उतना ख़राब है। <sighs> तो लॉजिक वही है कि हमारा पंख कटने पर है, और डीआरडीओ भी बाय the way लड़ाई कर रहा है इसरो से कि क्योंकि डीआरडीओ का काम होता है कि स्पेस के लिए जो वेपनाइजेशन करना है, उसकी जो उसके टूल किट चाहिए उनका लिमिट हो जाता है, क्योंकि वो सैटेलाइट आप बाहर नहीं भेज सकते। वेपन सैटेलाइट जो बनाया जाएगा, यानी कि, अ, ऑब्जर्वेशन हो, मिलिट्री ऑब्जर्वेशन सिस्टम जो हो, वो आप बाहर नहीं भेज सकते। नेशनल सिक्योरिटी की बात होती है, वो आप कभी बाहर नहीं भेजेंगे। जी एस एल वी इतना कमज़ोर है कि छोटा सा बनाओ तो भले हम भेज दें। ये देश के साथ हो रहा है, इसीलिए बोले हमको इसरो को दो हिस्सों में बांटिए, एक बम बम गर्दा उड़ा रहे हैं, दूसरा डिसअपॉइंटिंग 1980 से तो आगे बढ़िए नहीं रहे, मतलब सोवियत यूनियन के टाइम का इंजन लेके उसी पे मेहनत कर रहे हैं। इसलिए भैया छोड़ दो, त्याग दो, नया बना लो, जिंदगी में कुछ हो जाएगा, नहीं होगा तो हम बस यही बोलते रहेंगे जाओ स्पेसएक्स के पास। तो वही, उसीलिए मेरा थोड़ा पर्सनली गुस्सा आता है।
तो ये था मेरा प्रेजेंटेशन इस <laughs> हमारा ISRO का न्यू ईयर का गिफ्ट के बारे में। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा, कुछ सीखने मिला, कुछ समझ में आया हो। अगर ऐसा है लाइक कर दे, दोस्तों शेयर कर दे, उससे मेरा काफ़ी भला होगा। नहीं अच्छा लगा, नहीं पसंद आया, कोई बात नहीं, आप डिसलाइक दबा सकते हैं। मैं कहूँगा डिसलाइक दो बार दबाएं, उससे मुझे पता चलो कितना ना पसंद हुआ है। मैं आपसे कहूँगा कमेंट लेके मैं हर कमेंट को पढ़ने की कोशिश करता हूँ। आपसे कहूँगा सब्सक्राइब कीजिए, बेल दबाइए अगर आप फ्री हैं तो। आपने वीडियो देखा, जान के मुझे बहुत खुशी हुई। धन्यवाद।